Hello friends, welcome to M B automotive. और आज हम बात करेंगे Catalytic Converter की। Catalytic Converter कहाँ लगा होता है, इसका काम क्या है, इसका वर्किंग प्रोसेसर क्या है, आइए इसके बारे में हम जानेंगे। वीडियो में देरी ना करते हुए चलिए आइए वीडियो को शुरू करते हैं। होता क्या है कि जब इंजन कंबशन चैम्बर में एयर एयर और फ्यूल का मिक्सचर बनता है और ये मिक्सचर जब बर्न होता है तो कुछ हार्मफुल गैसें प्रोड्यूस होती हैं जो कि वातावरण के लिए काफ़ी ज़्यादा नुकसानदायक हैं। इन गैसों का नाम है hydrocarbon, carbon monoxide, nitrogen oxide और सल्फ़र ऑक्साइड। अगर ये गैसें वातावरण में मिल जाएं तो वातावरण के लिए काफ़ी ज़्यादा नुकसानदायक होती हैं। जो हमारा Catalytic Converter लगा होता है वो एग्जॉस्ट साइड लगा होता है। इसका काम यह है कि जो इंजन से निकलने वाली गैसेस हैं उनको क्लीन करना है। हमारा Catalytic Converter जिस मेटल से बना होता है उसका नाम है प्लेडियम, प्लेटिनियम और रेडियम। और Catalytic Converter भी दो प्रकार का होता है, टू वे Catalytic Converter और थ्री वे Catalytic Converter. पहले हम जानते हैं टू वे Catalytic Converter के बारे में। टू वे Catalytic Converter में होता क्या है कि ये सिर्फ दो गैसों को नियंत्रित करता है, हाइड्रोकार्बन और carbon monoxide. Two way Catalytic Converter में एक कैरमिक ब्लॉक होता है जिसे हम ऑक्साइडिंग ब्लॉक भी कहते हैं। Two way Catalytic Converter platinum और प्लेडियम का बना होता है। जब टू वे Catalytic Converter में से कार्बन मोनोऑक्साइड गुजरती है तो ये ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करती है, जिसके जिससे क्या होता है कि ये कार्बन डाइऑक्साइड में परिवर्तित हो जाती है। इसी तरह से हाइड्रोकार्बन जब टू वे Catalytic Converter में से होके गुजरती है तो ये ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करती है और ये एच टू ओ में बदल जाती है। नेक्स्ट हम बात करते हैं थ्री वे Catalytic Converter के बारे में। थ्री वे Catalytic Converter में दो कैरमिक ब्लॉक लगे होते हैं, जिसका ए, एक का नाम है ऑक्साइडिंग ब्लॉक और दूसरे का नाम है रिड्यूसिंग ब्लॉक। ये ब्लॉक प्लेटिनियम, पेडियम और रेडियम के बने होते हैं। ये कन्वर्टर तीन गैसों के साथ रिएक्शन करता है। पहली गैस है एच सी, दूसरी गैस है सी ओ और तीसरी गैस है N O X. H C क्या करता है, एच सी जैसे ही Catalytic Converter में जाता है ये ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करता है और एच टू ओ में बदल जाता है। सी ओ भी इसी तरह से Catalytic Converter में जाता है और ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करता है और ये सी ओ टू में बदल जाता है। एन ओ एक्स भी Catalytic Converter में जाता है और ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करता है और नाइट्रोजन में ये बदल जाता है। ये थी हमारी Catalytic Converter की वर्किंग और Catalytic Converter कैसे काम करता है। और अब हमारा रह जाता है पार्टिकुलर मेटल मतलब कि पीएम, सल्फर ऑक्साइड मतलब कि एस ओ एक्स। ये DPF के द्वारा कंट्रोल किए जाते हैं। DPF के लिए DPF के बारे में भी मैंने एक वीडियो बना रखी है जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां जाकर भी DPF की वीडियो को देख सकते हैं।
आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और अगर वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को सपोर्ट करें। जय हिंद, नमस्कार, धन्यवाद।